भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी और Munger से दम ठोक के लड़ेगी और Munger सीट को सबसे पहले जीत के लाएगी। सामाजिक समीकरण को जोड़ के वोटों की गिनती करने वाले जितने पंडित हैं, राजनीतिक पंडित, इस लोकसभा चुनाव में सब के सब मुंह के खाएंगे।
BJP तिलमिलाई हुई है क्या? BJP को किसी बात का भय हो गया है क्या कि नीतीश कुमार का ये जो एक विपक्षी एकता का मुहिम था वो अब रंग ला रहा है?
राजीव गांधी की सरकार के अराजकता के खिलाफ सारे विपक्ष लामबंद हुए थे, कांग्रेस पार्टी की सरकार के खिलाफ लामबंद हुए थे और नेतृत्व कर रहे थे जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री बने बीपी सिंह। तो ये जनता दल यूनाइटेड के जितने भी सांसद हैं, सत्रह के सत्रह, सबके पीछे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपना पसीना बहाया। भारतीय जनता पार्टी इतनी अपने कर्म से, अपने धर्म से और एक अनुशासन मेंटेन करके दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। इन सब चीज़ों से वो डरने वाली नहीं है। आप क्या उत्तर प्रदेश में वन टू वन लड़ने के लिए क्या सारे सीट जो है एक पार्टी को दी जा सकती है? बिहार में वन टू वन लड़ने के लिए क्या सारा लोकसभा का सीट एक पार्टी दी जा सकती है? क्या बंगाल में लड़ने के लिए ममता बनर्जी ही सारी पार्टियों, सारे सीटों पे लड़ेगी? आज हम छप्पन इंच का सीना ही नहीं, हम पूरी दुनिया के सामने छाए हुए हैं। हमारा इकोनॉमी कोरोना के बाद दुनिया के सबसे तेज़ गति से बढ़ती हुई इकोनॉमी है। सारे, सारी दुनिया का नज़र यूरोप का, अमेरिका का, ऑस्ट्रेलिया का, सारे महाद्वीप के देशों की नज़र भारत पे पड़ी है।
उनतीस तारीख को lalan singh के लोकसभा क्षेत्र यानी Munger में amit shah देश के गृह मंत्री हैं, उनका एक बड़ा जनसभा होने जा रहा है। BJP नेता Amit Singh हमारे साथ मौजूद हैं, बेगूसराय से आते हैं तो वही क्षेत्र है। और सवाल यह है कि विपक्षी एकता के बाद क्या BJP तिलमिला गई है, और उससे भी बड़ा सवाल है कि क्या lalan singh की ये बड़ी उपलब्धि मानी जाएगी कि उनको पछाड़ने के लिए, उनसे लड़ने के लिए अब देश के गृह मंत्री को उनके लोकसभा में सभा करना पड़ रहा है। Amit Singh से हम बात करेंगे। सर, विपक्षी एकता तो हो गया, बारह तारीख को अब शिमला में बैठक है, BJP तिलमिलाई हुई है क्या? BJP को किसी बात का भय हो गया है क्या कि नीतीश कुमार का ये जो एक विपक्षी एकता का मुहिम था वो अब रंग ला रहा है?
BJP अपना, आपने एक सवाल किया कि lalan singh इतने बड़े नेता हो गए कि माननीय गृह मंत्री को उनके खिलाफ करने के लिए लखीसराय की धरती पे आना पड़ रहा है, तो मैं इस बात से एकदम सहमत नहीं हूँ। कहाँ था वो जीत माननीय ललन बाबू का? जब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ होकर लड़े थे तो चुनाव हार गए थे एक, एक अपने प्रतिद्वंदी से।
उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के साथ आके चुनाव लड़े, तब जाके जीते। तो ये जनता दल यूनाइटेड के जितने भी सांसद हैं, सत्रह के सत्रह, सबके पीछे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपना पसीना बहाया और इनके जीत में जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ताओं से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का योगदान रहा। ये ये आंकड़ा बताता है। अब आप कह रहे हैं इतने बड़े नेता हो गए, जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो भाई बिहार के तो बड़े नेता हैं ही। और हमारे गृह मंत्री जी एक दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के राष्ट्र राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, वर्तमान में भारत सरकार के गृह मंत्री हैं और राजनीति के सबसे बड़े चाणक्य माने जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी यूपी में चौथे नंबर की पार्टी हुआ करती थी 2014 के पहले। प्रभारी बने, प्रभारी बनने के बाद 2014 में परिणाम सबके सामने है। तो एक चाणक्य और एक जनता से सरोकार नहीं रखने वाले राजनीतिज्ञ के बीच कोई तालमेल, कोई तुलनात्मक,
वो, वो तो ठीक है सर, तालमेल और नहीं है, तुलना नहीं की जा सकती है, लेकिन जिस तरह पीछे पिछले दो तीन महीनों को अगर आप देखिए तो lalan singh जितने एग्रेसिव हैं BJP पर, amit shah पर या नरेंद्र मोदी पर, शायद उसी का परिणाम हुआ कि उनको अब डिफेंड करने के लिए, मतलब उनसे लड़ने के लिए amit shah को आना पड़ रहा है।
lalan singh इतना मुख, मुखर इसलिए हैं कुर्सी के लिए, सत्ता में उनको शामिल नहीं किया गया। राष्ट्रीय जनता दल यूनाइटेड के एक नेता आरसीपी बाबू को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। तो ये उनकी इंटरनल इंटरनल मामला था, कौन मंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा। लेकिन हाँ, ये था कि भारतीय जनता पार्टी ने lalan singh के नाम पे मंत्रालय देने से मना कर दिया था।
ठीक है, अब विपक्षी एकता के बाद अगर आप देखिए तो मनोबल बढ़ा हुआ है नीतीश कुमार का या तमाम विपक्षी दल का, राहुल गांधी कह लीजिए, लालू प्रसाद यादव कह लीजिए। BJP को इसका भी तो डर है कि बिहार ही वो केंद्र है जहां से विपक्षी एकता शुरू हो रही है।
बिहार वो केंद्र है। मैं आपको उदित जी याद दिलाना चाहूँगा, आप बच्चे होंगे, Student होंगे, मैं खुद ही Student था उस वक्त। ये 1989 की कहानी है।
हम्म,
राजीव गांधी की सरकार के अराजकता के खिलाफ सारे विपक्ष लामबंद हुए थे, कांग्रेस पार्टी की सरकार के खिलाफ लामबंद हुए थे और नेतृत्व कर रहे थे जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री बने बीपी सिंह।
ठीक है, हम्म,
और एक आदमी बीपी सिंह ने पूरे विपक्षी दलों को लामबंद करके पूरे देश का भ्रमण किया। वो कहीं बैठकी नहीं करते थे, किसी मुख्यमंत्री के आवास में जाके कोई फोटो सेशन नहीं कराते थे, वो जनता के बीच जाते थे, जनता को कांग्रेस पार्टी के, के कुशासन से अवगत कराते थे।
और उस टीम में ये लोग भी शामिल थे उस वक्त। फिर बाद में वो सरकार बनी, राजीव गांधी की सर, सरकार गई और बीपी सिंह देश के प्रधानमंत्री बने और उन्होंने अपनी जो कमिटमेंट किया था जनता से, जिस कमिटमेंट को लेके वो कांग्रेस पार्टी के खिलाफ लामबंद हुए थे, उस कमिटमेंट को पूरा किया मंडल आयोग लागू करके। तो ये एक कमिटमेंट होता है पब्लिक के बीच जाने का, एक एजेंडा होता है। आप विपक्षी एकता, विपक्षी एकता, विपक्षी एकता सिर्फ दिखावे के लिए दिखा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी उससे डर जाएगी। भारतीय जनता पार्टी इतनी अपने कर्म से, अपने धर्म से और एक अनुशासन मेंटेन करके दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। इन सब चीज़ों से वो डरने वाली नहीं है। आप एजेंडा लेके जनता के बीच आइए कि आप नरेंद्र मोदी को हटा के इस देश को नरेंद्र मोदी जो नौ साल में नहीं दिया दिया उससे ज़्यादा आप क्या देने वाले। तो ये तो एजेंडा तो इन लोगों के पास है नहीं।
एजेंडा तो बता ही रहे हैं कि सबसे पहले संविधान को बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है, नफरत की दुकान को बंद करना है, तो एजेंडा तो बता ही रहे हैं लोग।
देखिए, नफ़रत की दुकान ये सब कोई एजेंडा नहीं है। किस किससे नफ़रत, कौन नफ़रत कर रहा है? देशवासी सब सब एकजुट होकर नरेंद्र मोदी के साथ है। नफ़रत और मोहब्बत, ये सारे शब्द इन लोगों को इस्तेमाल करने बखूबी आता है। उससे जनता कई बार गुमराह हो चुकी है। इस बार जनता इनकी बातों में आने वाली नहीं।
लेकिन अगर जो नीतीश कुमार का फॉर्मूला है सर कि अगर एक कैंडिडेट से एक कैंडिडेट को लड़ाया जाए, मतलब एनडीए का एक कैंडिडेट हो और महागठबंधन का एक कैंडिडेट हो, तो उसमें हमारे पास वोट शेयर ज़्यादा है, वोट प्रतिशत ज़्यादा है, जातीय गोलबंदी ज़्यादा है हमारे पास।
उदित जी ये एक बात बताते हैं, अब आप ज़्यादा एनालिसिस इस पे करने में वक्त लगेगा, लेकिन आप एक स्टेट की बात मान लें, उत्तर प्रदेश।
ठीक है,
क्या उत्तर प्रदेश में वन टू वन लड़ने के लिए क्या सारे सीट जो है एक पार्टी को दी जा सकती है? बिहार में वन टू वन लड़ने के लिए क्या सारा लोकसभा का सीट एक पार्टी दी जा सकती है? क्या बंगाल में लड़ने के लिए ममता बनर्जी ही सारी पार्टियों सारे सीटों पे लड़ेगी? तो ये एक वन टू वन, ये सब एक जनता को समझाने के लिए है, भटकाने के लिए है, बिहारी अस्मिता को जगाने के लिए नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का नाम लेते हैं। बिहारी अस्मिता पहले से जाग चुकी है और इनकी पंद्रह साल का कुशासन, सत्रह साल का दुशासन, ये, ये दोनों को मर्ज करके जनता समझ चुकी है। त्राहिमाम है, किसी गरीब गुरबे का कोई काम नहीं हो रहा है, कोई अकलियत खुश नहीं है इस सरकार से। कहीं किसी युवा को इन्होंने कहा था कि सत्ता में आते ही पहली कलम से मैं दस लाख नौकरियां दूंगा। अब कहाँ गई वो पहली कलम, किस अलमारी में बंद है? तो जनता सब समझ रही है। अब अब जनता को समझाने के लिए बहुत ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, सब लोग सब समझ रहे हैं। आने वाले समय में आपको समझ में आ जाएगा कि इन लोगों की जो गठबंधन थी या कौन सी बंधन बैठक करते हैं, ये समझ में आ
लेकिन लेकिन केंद्र सरकार के खिलाफ भी अमित जी, केंद्र सरकार के खिलाफ भी एक एंटी इनकम्बेंसी है। आ, रोजगार के माम, रोजगार का मसला हो, महंगाई का मसला हो, इन सभी मसलों को लेकर केंद्र सरकार के ऊपर भी अब जनता जो है वो थोड़ा थोड़ा बोलने लगी है। क्या इसका असर 2024 के लोकसभा चुनाव में नहीं दिखेगा?
देखिए, एंटी इनकम्बेंसी हर सरकार की होती है और उसके साथ साथ सरकार अपनी उपलब्धियों को भी गिनाती है। वर्तमान सरकार ने जो ने जो नौ साल में नौ साल बेमिसाल का जो नारा दिया है, वो बेमिसाल ही नहीं है, बल्कि इस नौ साल के दरमियान ऐसे ऐसे काम हुए हैं। आज सबसे बड़ी बात है कि हमारा देश जो एक कुंठित भावना से पूरी दुनिया के सामने पेश होता था, आज हम छप्पन इंच का सीना ही नहीं, हम पूरी दुनिया के सामने छाए हुए हैं। हमारा इकोनॉमी कोरोना के बाद दुनिया के सबसे तेज़ गति से बढ़ती हुई इकोनॉमी है। सारे सारी दुनिया का नज़र, यूरोप का, अमेरिका का, ऑस्ट्रेलिया का, सारे महाद्वीप के देशों की नज़र भारत पे पड़ी है कि भारत में एक मौका उन्हें चाहिए और हमारा देश शाइनिंग कर रहा है, शाइनिंग की तरह चमक रहा है। आने वाले पाँच साल में हम अर्थव्यवस्था में दुनिया में नंबर पाँच से नंबर तीन रहेंगे।
बिहार का अंतिम सवाल है, बिहार में अगर बात करें सर तो क्या <clears throat> जो जदयू दावा कर रही है कि BJP दहाई का आंकड़ा पार नहीं करेगी इस बार लोकसभा में, मतलब 10 सीट भी मुश्किल है, दो तीन चार सीटों पे खत्म हो जाएगी।
देखिए, आप सामाजिक समीकरण के हिसाब से ये लोग जोड़ जोड़ घटाव करते रहते हैं। अब अब हम अब अब उनकी बातों पे वो माननीय सांसद रहे हैं, कई बार सांसद रहे हैं, कई बार मंत्री रहे हैं, चुनाव हार गए फिर मंत्री हो गए, तो कुछ लोग अब बात होते हैं, उनको लगता है कि जो है आसमान हम ही उठाए हुए हैं।
lalan singh ही बोले हैं भाई।
ये उनकी वो किस सोच से बोलते हैं उस पर मुझे ज़्यादा बोलना नहीं है, लेकिन हम एक बात और ब, एक बात कहेंगे कि सामाजिक समीकरण को जोड़ के वोटों की गिनती करने वाले जितने पंडित हैं, राजनीतिक पंडित, इस लोकसभा चुनाव में सब के सब मुंह के खाएंगे और उनकी गिनती, उनकी उनकी जो है हर कैलकुलेशन, हर गिनती जो है उसको जनता नाकाम कर देगी।
अच्छा, एक और सवाल अब आया दिमाग में, ये जो आज सभा हो रहा है अमित शाह का उनतीस तारीख को मुंगेर में, लखीसराय में, इसका औचित्य क्या है, किस पर्पज से अमित शाह आ रहे हैं बिहार?
देखिए, लखीसराय अभी अभी माननीय गृह मंत्री जी का कुछ महीने पहले नवादा में सभा हुई थी, तो ये एक आने वाले चुनाव को देखते हुए ये ये जो है प्रोग्राम काफ़ी दिनों से फिक्स है कि कहाँ कहाँ उनकी सभाएं होंगी, उसी में एक लखीसराय भी फिक्स था। इसमें lalan singh कोई फैक्टर नहीं है और भा, भारतीय जनता पार्टी जनता के बीच जाती है, वो ये नहीं देखती है कि इस सीट पे कौन चुनाव लड़ेगा, कौन जीता था, कौन हारा था। जनता के बीच जाती है, अपनी उपलब्धि को बताती है और जनता से वोट मांगती है।
एक और सवाल हो गया सर कि मुंगेर में आज तक बीजेपी ने चुनाव ना लड़ा ना जीता, बीजेपी कभी मुंगेर फाइट ही नहीं की है, क्या इस बार बीजेपी मूड बना रही है मुंगेर लड़ने का?
देखिए, गठबंधन में सीटें मुंगेर जनता दल यूनाइटेड को दी जाती थी, तो राष्ट्रीय गठबंधन धर्म के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं है। इस बार भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी और मुंगेर से दम ठोक के लड़ेगी और मुंगेर सीट को सबसे पहले जीत के लाएगी।
चलिए, तो ये Amit Singh है, बीजेपी के नेता हैं और बीजेपी जो है वो अब मुंगेर सीट पे भी तैयारी कर रही है और अमित शाह का लगातार दौरा है, ये तीसरा दौरा हो जाएगा इस साल अमित शाह का बिहार में। तो बिहार जो है वो केंद्र बन चुका है देश की राजनीति का। कई दल यहाँ आ रहे हैं, विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं, बीजेपी जनसंपर्क अभियान कर रही है और इसी बीच समय बीतेगा, लोकसभा चुनाव आएगा और उसके बाद परिणाम ये तय करेगा कि देश का अगला प्रधानमंत्री कौन होने जा रहा है। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है। ये वीडियो आपने अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।